संदेश खाली ही तो अभी पहली जहांकी है पूरी फिलिम बाकी है बंगाल में गाउं-गाउं से इसका घटना होने वाला है अभी यो शुरू हुआ है लोग संदेश खाली में सभा करने वाले ते क्यों बंद कर दिये जाके करके दिखाओ हां टीमसी के बैनर में जंडा लेक है यह तो पूरा संदेश खाली ही तो अभी पहली जहांकी है पूरी फिलिम बाकी है बंगाल में गाउं-गाउं से इसका घटना होने वाला है अभी यो शुरू हुआ है ब्रिगेड तो बहुत दूर है वो लोग संदेश खाली में सभा करने वाले ते क्यों बंद कर दिये जाके करके दिखाओ हां टीमसी के बैनर में जंडा लेके सभाग प्राओ पाबली उसका जवाब दे देगी इसलिए वो सब ना बोले पिछले बार पूरा देश से सारे पार्टी को बुला करके ममता बंगेड में शभा की थी उसके बाद एक दरजन सीट को उनका कम हो गया है इस बार दोबार हों होने वाला है दस के नीचे उनका सीट आएगा इसकान को मन धंट कमीटी और टीम सी अपना पलू के नीचे छुपा कर रखिये महताबना जी साजाहन को और ऐसा साजाहन गांगां में है और पाबली उसको ढूंड के निकालेगी और अलगलग टीम है MP टीम एक फाइंडिंग कमिटी इसको रोक करके महताबना जी सोच रही है कि घटना को दबा देंग है वहां के लोग को महिलाएं जीस प्रकार से आवाई उठा रही है एमसी की नेताओं को घर से निकाल नहीं है पकड़ पकड़ पुलिस को रोक रही है पुलीस की हम्मत नहीं उनको रोकने के लिए ये जो घटना से पता चलता है कितना अत्याचार वहां हुआ है और पुरा और अगर उसको कंट्रोल नहीं किया जाए तो यहां चुनाओं भी शंभब नहीं है। पॉइंट बेंक रिंग बंगाल में गांगवां में सुट आउट हो रही है। अरे सारा टीम्सी का अंदर ही हो रही है। टीम्सी के नेता यह सारे एंटी सोसल है। टीम्सी ने उसको निता बनाया, ठिकर दिया, पद्दे दिया है। लूट मार जो कर रहे हैं उसको लेकर गुली चल रही है, एक दुसरे को मार रहे हैं। और इसमें समाज में एक प्रकार का भाई की परिवेश है। बंगाल पुलीस और टीम्सी के मंतरी जा रहे हैं वहां के टीम्सी के नेतार साजान को बचाने के लिए। लेकिन वहां की जनता अत्याचार सहन करते करते सीमा पार कर चुकिये। इसलिए अजीत माहिती जासे नेता को घर सो ठागर के लागर यूता से प्लीट रहे हैं रास्ता में पकड़ रहे हैं पुलिस का गाडी रोक रहे हैं।